हेलो दोस्तों, आपको स्वागत करता हूं Taranga Electronics चैनल में। तो दोस्तों देखिए, टीवी का बैक कवर मैं ओपन करके ही रखा हूं और मन में लगता है कि चलिए इसका ऊपर एक वीडियो बना दूंगा। तो देखिए इसका प्रॉब्लम किस तरह आ रहा है। इसका पिक्चर का क्वालिटी देखिए, क्लियरिटी नहीं है और पिक्चर के ऊपर इस तरह ये लाइनिंग आ रहा है। तो दोस्तों ये Synk problem जैसा इसी तरह प्रॉब्लम मन में लग रहा है। तो एक्चुअली ये कौन सेक्शन का फॉल्ट, तो देखिए मैं इसका सब कुछ ओपन करके रखा हूँ और एक्चुअली ये जो प्रॉब्लम ठीक से आइडेंटिफाई आप कर पाओगे तो आपको पता चल जाएगा कि इसका जो फॉल्ट है ये ई एस टी का फॉल्ट है, ठीक है। ये फ्लाईबैक ट्रांसफार्मर का फॉल्ट है, जिसका इंटरनल फायरिंग इसी तरह इसका फॉल्ट लगता है। तो चलिए बिना टाइम मैं वेस्टेज नहीं करना चाहता हूँ। इसका बैक कवर तो मैं ओपन करके ही रखा है। तो चलिए मैं आपका सामने इसका जो पुराना वाला ई एस टी ये ओपन करके उसका बाद एक न्यू ई एस टी लगा के आपको दिखाऊंगा, ठीक है दोस्तों। तो चलिए, तो दोस्तों देखिए अभी मैं न्यू ई एस टी लगाया, लगाने के बाद ये मैं पूरा कंप्लीट नहीं किया है। तो चलिए इसका जो आदर्श कनेक्शन ई एस टी का जो फोकस पिन और फोकसिंग और जी टू आर ये सब कुछ मैं आपका सामने कनेक्शन करूँगा, कनेक्शन करके आपको दिखाऊंगा, ठीक है दोस्तों। क्योंकि आपका मन में कुछ भी डाउट ना हो जाए इसलिए मैं आपका सामने इसका जो आ, सब कुछ कनेक्शन करने के बाद आपको दिखाना चाहता हूँ। आप वीडियो थोड़ा वेट कीजिए। आपका सामने ये E S T wire connection करने के बाद आपका सामने ही डायरेक्ट लाइन देके सप्लाई देके देखूंगा, ठीक है। तो जस्ट आप कुछ टाइम वेट कीजिए, ठीक है दोस्तों। तो एक्चुअली जो प्रॉब्लम स्क्रीन का अंदर आपको दिखाया, आपको कुछ भी प्रॉब्लम हो सकता है, ठीक से आइडेंटिफाई करना पड़ेगा। ठीक से जब आप आइडेंटिफाई नहीं कर पाओगे तो वो रिपेयर करना भी बहुत टफ हो जाता है, ठीक है। तो दोस्तों इसी तरह प्रॉब्लम सिंक लाइन से भी हो सकता है, ठीक है। बाकी ये ई एस टी का जो मेरा हिसाब से लग रहा है, तो चलिए आपका सामने ई एस टी लगाने के बाद एक बार देखूंगा कि क्या रिजल्ट आता है, इसका प्रॉब्लम सॉल्व होगा कि नहीं होगा। और प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा तो बहुत बढ़िया बात, और सॉल्व नहीं होगा तो और कौन-कौन पार्ट्स चेक करना पड़ेगा वो भी आपको ये वीडियो के अंदर देखूंगा, ठीक है। तो आपका सामने ही मैं ऑडियो वीडियो सब कुछ कनेक्शन दे देता हूँ, ई एस टी कैप को लगाया, ठीक है। और चलिए आपका सामने मैं सप्लाई दे के दिखाना चाहता हूँ, ठीक है। अब देखिए मैं आपका सामने ही सप्लाई दे देता हूँ। तो दोस्तों देखिए मैं सप्लाई दे दिया और स्क्रीन पर आप फॉलो कीजिए, लाइट आता है कि नहीं, पिक्चर आता है कि नहीं और प्रॉब्लम सॉल्व होता है कि नहीं। तो ई एस टी को थोड़ा एडजस्ट करना पड़ेगा, चलिए मैं एडजस्ट करके ही आपको दिखाता हूँ। देखिए दोस्तों ई एस टी को हल्का सा मैं लाइट बढ़ाया और देखिए लाइट पूरा एडजस्ट करने के बाद आ, और थोड़ा एडजस्ट करना पड़ेगा, पिक्चर थोड़ा ब्लर हो गया। तो चलिए मैं आपको दोबारा दिखाता हूँ।
ধর না মতো মতো ধরবেন নি।
तो दोस्तों देखिए पिक्चर का क्वालिटी बहुत क्लियर हो गया। तो दोस्तों चलिए मैं ये टीवी को घुमा के भी आपको दिखाना चाहता हूँ, फर्स्ट आपको जिस तरह दिखाया, ठीक है दोस्तों। तो चलिए तो दोस्तों चलिए मैं आपका सामने मैं फिर भी सप्लाई दे देता हूँ। सप्लाई देने के बाद इसका पिक्चर क्वालिटी किस तरह आ रहा है आप अच्छा करके फॉलो कीजिए। तो दोस्तों देखिए पिक्चर क्वालिटी बहुत ही क्लियर आ गया। तो दोस्तों ये वीडियो के अंदर आपको जो इन्फॉर्मेशन शेयर की आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ एक लाइक कर दीजिए, और ये चैनल पर आप नया आया है तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, और इस तरह वीडियो पाने के लिए आप बेल आइकन को क्लिक करके ऑल कर दीजिए, ठीक है दोस्तों। Thank you.